गाजा पट्टी बना धरती का नर्क। दोस्तों, हमास ने जब से इजरायल पर हमला किया है, तब से इजरायल ने भी जवाबी हमले में गाजा पट्टी में रह रहे हमास के एक एक आतंकियों को मारना शुरू कर दिया है। और अभी तक इजरायल ने गाजा पट्टी पर 6000 से भी ज़्यादा मिसाइलें दाग चुका है, जिससे कि गाजा पट्टी पूरी तरह से तबाह हो गया। दोस्तों, इजरायल और फिलिस्तीन में जब भी लड़ाई होती है, तब गाजा पट्टी को बहुत नुकसान झेलना पड़ता है। गाजा पट्टी इजरायल और भूमध्य सागर के बीच बसा एक छोटा सा इलाका है, जिसे फिलिस्तीन का हिस्सा माना जाता है। इसकी लंबाई 40 से 41 किलोमीटर और चौड़ाई 6 से 12 किलोमीटर है। यहाँ की आबादी 20 लाख से भी ज़्यादा है। इसे दुनिया के सबसे गरीब और घने जगहों में से एक माना जाता है। यहाँ पर 60 प्रतिशत युवा बेरोजगारी है। इतना ही नहीं, वहाँ के लोगों को ज़रूरतमंद चीज़ें और दवाइयाँ भी ठीक से नहीं मिल पाती। इसी हालात को देखते हुए साल 2021 में संयुक्त राष्ट्र के महासचिव एंटोनियो गुटेरस ने इसे दुनिया का नर्क कह दिया था। इसके दक्षिण पश्चिम में मिस्र और उत्तर पूर्व में इसराइल देश है। हालांकि अभी के समय भी गाजा पट्टी युद्ध का केंद्र बना है, क्योंकि ज़्यादातर हमास के आतंकी यहीं पर रहते हैं और ये आतंकी यहीं से इसराइल पर बमबारी करते हैं, जिसके बाद से इसराइल भी इन पर हमला करता है, जिससे कि जब भी लड़ाई होती है तब गाजा पट्टी को बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। और अब इस खतरनाक हमले के बाद इसराइल ने गाजा पट्टी को बिजली, पानी और खाने पीने की सभी चीज़ें देनी बंद कर दी, जिससे कि वहां के लोगों को और भी ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। इसराइल के रक्षा मंत्री यो गैलेंट ने कहा कि अब हम गाजा पट्टी को चारों तरफ से घेराबंदी करेंगे। इसके लिए इसराइल ने पूरी तरह से तैयारी कर ली है। इस लड़ाई की वजह से इसराइल में सभी स्कूल कॉलेज को बंद कर दिया गया है और अभी तक इसराइल ने गाजा पट्टी में रह रहे 700 से भी ज़्यादा आतंकियों के ठिकाने को तबाह कर दिया है, जिसमें गाजा पट्टी की सुरंगें, हमास के आतंकियों के घर और हथियार के गोदाम शामिल है। इसराइल ने पूरी दुनिया को यह बता दिया कि जब तक हम हमास के आतंकियों को जड़ से खत्म नहीं करेंगे तब तक ये लड़ाई जारी रहेगी। जरा सोचिए दोस्तों, जहां पर पहले से ही तीन में से हर दूसरा व्यक्ति भूखमरी से जूझ रहा हो और वहां पर ये सभी सुविधाएं देना बंद कर दिया जाए तो उस जगह पर रह रहे लोगों के ऊपर क्या बीतेगी। और ऐसा ही हो रहा है गाजा पट्टी में रह रहे लोगों के ऊपर। ये तो बात बिल्कुल ठीक है कि इस लड़ाई के बाद गाजा पट्टी के हालात और भी बहुत ज़्यादा खराब हो जाएंगे, क्योंकि इसराइल ने टैंक और तोपों के साथ गाजा पट्टी में घुसकर वहां पर छिपे सभी आतंकियों को खत्म करना शुरू कर दिया है। और इसराइल ने 1000 से भी ज़्यादा टैंक और तोप गाजा पट्टी की तरफ तैनात किया है और एक लाख सैनिकों को हमास के आतंकियों से हमेशा भिड़ने के लिए पूरी तरह से तैयार रहने के लिए कहा है। जबकि इसराइल के और भी सैनिक गाजा पट्टी में घुसे हैं और इसराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने हमास के आतंकियों को सीधा धमकी देते हुए कहा कि अब तुम जहां मर्जी छुप जाओ, तुम बच नहीं पाओगे। तुम जहां भी छिपकर हमले कर रहे हो उसे हम खंडर में बदल देंगे। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है कि इस जंग में किसकी जीत होगी? हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं।